Hello everyone, welcome to my YouTube channel A H Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे दिसंबर 2021 सेशन के Assignment के बारे में। Assignment कब से सबमिट करना है, Assignment सबमिट करने का Last Date कब तक है, Assignment कहाँ पे सबमिट करना है, किस मोड में सबमिट करना है, हर एक एक टॉपिक के ऊपर हम लोग इस वीडियो में डिटेल में बात करने वाले हैं। बस आप लोग वीडियो को ध्यान से और कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और इग्नू के रिलेटेड हर एक एक ट्रस्टेड और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन पाने के लिए मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। तो देखो, दिसंबर 2021 सेशन के लिए इग्नू ने ऑलरेडी Assignment के क्वेश्चन पेपर अपडेट कर दिए हैं। मैक्सिमम प्रोग्राम का Assignment का क्वेश्चन पेपर जो आप लोग को दिसंबर 2021 सेशन के लिए सबमिट करना है उसका क्वेश्चन पेपर अपडेट कर दिया गया है। कुछ प्रोग्राम के अभी बाकी बचे हुए हैं जो कुछ दिनों के अंदर में अपडेट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले स्टूडेंट के अंदर ये कंसर्न है कि Assignment सबमिट करने का Last Date कब तक है और कब से हम Assignment सबमिट करना स्टार्ट कर सकते हैं। और ये कंफ्यूजन इसलिए होता है हर साल क्योंकि जो Assignment का क्वेश्चन पेपर इग्नू की तरफ से रिलीज किया जाता है उसमें डिफरेंट क्वेश्चन पेपर में डिफरेंट डिफरेंट Last Date रखा, अ, लिखा होता है। जैसे कि कुछ Assignment का क्वेश्चन पेपर में लिखा हुआ है Last Date 15 अक्टूबर तक है, कुछ Assignment के क्वेश्चन पेपर में लिखा हुआ है Last Date 30 सितंबर तक है। मैक्सिमम क्वेश्चन पेपर में यही लिखा हुआ है कि 30 सितंबर तक Last Date है और कुछ Assignment के क्वेश्चन पेपर में लिखा हुआ है 31 अक्टूबर है। अब स्टूडेंट के अंदर ये डाउट होगा कि भाई Last Date है क्या, कहीं 30 लिखा है, कहीं 15 अक्टूबर लिखा है, कहीं पे 31 अक्टूबर लिखा है। तो देखो, जो Assignment का क्वेश्चन पेपर होता है ना वो बहुत पहले ही, एक साल पहले ही बन जाता है, उसके बाद से वेबसाइट पे अपडेट कर दिया जाता है। तो यहाँ पे जो डेट लिखा रहता है वो ऐसा डेट लिखा रहता है जो नॉर्मली इग्नू में Last Date होते हैं, यानी कि जो जून सेशन के लिए Assignment Submission करने का Last Date 31 मार्च तक रहता है वो लिखा रहता है, और दिसंबर सेशन के लिए Assignment Submission करने का Last Date 30 सितंबर तक रहता है वो लिखा रहता है। लेकिन यहाँ पे जो नॉर्मल डेट है वो लिखा रहता है, बाद में इसको एक्सटेंड किया जाता है और जब रजिस्ट्रार की तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया जाता है कुछ इस प्रकार के तरफ, इस प्रकार से, तो उसके बाद से जो नोटिफिकेशन में Last Date एक्सटेंड किया जाता है वही माना जाता है। ठीक है, तो इसलिए हर एक Assignment के गाइडलाइंस में भी लिखा रहता है कि जो भी वेबसाइट पे अपडेट किया जाएगा, डेट एक्सटेंड किया जाएगा, वही डेट को हम मानेंगे। तो अभी के लिए आपके दिमाग में यह आएगा कि फिर Last Date कब है अभी के लिए। तो देखो, इनिशियली अभी Last Date आप लोग का 31 अक्टूबर तक है। 31 अक्टूबर तक आप लोग अपना अपना Assignment सबमिट कर सकते हो। सो फॉरगेट अबाउट कि क्वेश्चन पेपर में कौन सा Last Date लिखा हुआ है। अभी के लिए फिलहाल आप लोग 31 अक्टूबर तक अपना अपना Assignment सबमिट कर सकते हो और उसको लेकर एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन इग्नू के हेडक्वार्टर की तरफ से 30 सितंबर के आसपास में रिलीज कर दिया जाएगा। इसका वजह यह है कि देखो, अभी प्रीवियस सेशन का Assignment जो सबमिट हुआ है ना वो बहुत लेट तक सबमिट हुआ है। ठीक है, Last Date normally दिसंबर सेशन के लिए 31 मार्च रहता है, लेकिन 15 जुलाई तक सबमिशन लिया गया था। फिर एक और स्पेशल चांस दिया गया और 31 अगस्त तक Assignment सबमिट लिया गया जुलाई सेशन का। तो समझो 18 दिन के बाद अभी नेक्स्ट सेशन का Assignment कैसे लिया जाएगा, क्योंकि सिर्फ Assignment सबमिट तो नहीं करना होता ना, उसको चेकिंग भी करना होता है। तो बहुत सारे कोऑर्डिनेटर से हमने बात किया तो उन्होंने बोला कि अभी कुछ दिन बाद हम Assignment Submission लेंगे। तो अभी तो Offline ही स्टार्ट नहीं हुआ है, तो Online अभी गाइडलाइंस आने में तो बहुत टाइम लगेगा। अभी बस दो Regional Centre के अलावा जितने भी Regional Centre हैं, 54 रीजनल, 56 Regional Centre में से सिर्फ दो Regional Centre ने गाइडलाइंस रिलीज किया, बाकी किसी ने भी, भी रिलीज नहीं किया है। ठीक है, तो अभी आप लोग आराम से Assignment बनाओ, कोई टेंशन की बात नहीं है। इनिशियली 31 अक्टूबर तक सबमिट कर देना।
अब हम लोग बात कर लेते हैं कि कौन से सेशन का Assignment बनाना है, बीस इक्कीस का या इक्कीस बाईस का। तो उसको लेकर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग चाहें तो ये वीडियो देख सकते हैं। ऊपर कार्ड में मैंने वीडियो का लिंक दे दिया है, जिससे आप लोग को पता चलेगा कि आपको बीस इक्कीस सेशन का Assignment बनाना है या इक्कीस बाईस का, क्योंकि वेबसाइट पर इग्नू ने इक्कीस बाईस का भी Assignment अपलोड कर दिया और बीस इक्कीस का भी अपलोड कर दिया है, और बहुत सारे प्रोग्राम का बीस इक्कीस का बनाना है सेशन का Assignment और बहुत सारे प्रोग्राम का इक्कीस बाईस का बनाना है। तो आप लोग ये वीडियो देख सकते हैं। और ये वीडियो देखने के बाद भी आप लोग जिस भी प्रोग्राम से बिलोंग करते हो, जब अपना क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करोगे तो ये देख लोगे कि उसका वैलिडिटी कब तक है, ठीक है। इस चीज को आप लोग हमेशा देख लेना, उसके बाद से ही Assignment बनाना, नहीं तो पूरा Assignment बना लोगे, पता चला कि गलत Assignment बना लिए तो फिर आपका पूरा मेहनत बर्बाद होगा। कोई डाउट हो तो मुझसे पूछ लेना, ठीक है, लेकिन गलती मत करना, ठीक है। नाउ अब आपके दिमाग में ये आएगा कि Assignment किस मोड में सबमिट करना है, Online करना है या Offline करना है। तो इसको लेकर मैं थोड़ा सा क्लैरिफाई आप लोगों को करना चाहूंगा। Assignment Submission Offline करना है या Online करना है, ये आपके Regional Centre के ऊपर डिपेंड करता है। Regional Centre अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे गाइडलाइंस रिलीज करते हैं, तब आप लोग को पता चलता है कि Assignment किस मोड में सबमिट करना है। अभी के लिए फिलहाल जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं 18 सितंबर को, तब तक सिर्फ दो Regional Centre ने Assignment Submission करने का गाइडलाइंस रिलीज किया है। सबसे पहले Noida Regional Centre ने Assignment Submission करने का गाइडलाइंस रिलीज कर दिया है और साथ ही साथ Jodhpur Regional Centre ने Assignment Submission करने का गाइडलाइंस रिलीज कर दिया है। इसके अलावा बाकी अदर जो 54 Regional Centre हैं उन्होंने अभी गाइडलाइंस रिलीज नहीं किया है Assignment Submission करने के लिए, जो करने वाले हैं। Delhi-3 Regional Centre ने जो अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे बस इतना बोला हुआ है कि अपडेशन is under process, जो Assignment Submission करने का गाइडलाइंस रिलीज किया जाने वाला है वो अभी अंडर प्रोसेस है, जो कुछ दिनों में रिलीज कर दिया जाएगा। सो, अभी के लिए आप लोग आराम से Assignment बनाओ। Assignment कैसे सबमिट करना है, किस मोड में सबमिट करना है, वो आपके Regional Centre की तरफ से जब गाइडलाइंस रिलीज कर दिया जाएगा तब आप लोग को पता चल जाएगा। और जैसे जैसे जिस भी Regional Centre की तरफ से गाइडलाइंस रिलीज किया जाएगा मैं आप लोग को टाइम टू टाइम अपने चैनल पे बताता रहूंगा। बस आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, सभी तरह की इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। अब मैं ये क्यों बोल रहा हूं कि Assignment Submission करने का गाइडलाइंस का वेट कर लो, उसके बाद से Assignment सबमिट करना, क्योंकि हर एक Regional Centre का अलग अलग रूल्स रेगुलेशन होता है। जैसे Noida Regional Centre ने जो अपने Assignment का गाइडलाइंस रिलीज किया है उसमें इतना बताया है कि सिर्फ Online ही Assignment सबमिट करना है, बाकी अदर वे में अगर आपने Assignment सबमिट किया तो फिर आपका Assignment रिजेक्ट कर दिया जाएगा। देखो यहाँ पे क्लियरली बोल दिया गया, the student of RC Noida are required to submit their assignment through the link given below. जो गूगल फॉर्म का लिंक दिया गया इसी से Assignment सबमिट करना है। Assignment कोई अदर फॉर्म में अगर आपने सबमिट किया, बाय पोस्ट, बाय ईमेल और इन पर्सन हार्ड कॉपी भी सबमिट किया तो वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। यानी कि Noida Regional Centre ने बोल दिया कि वो सिर्फ Online ही Assignment सबमिट लेंगे और वो भी गूगल फॉर्म के माध्यम से, जो कि हर एक स्टडी सेंटर वाइज अलग अलग गूगल फॉर्म बना दिया गया। यहाँ पे आप लोग देख लो दिसंबर 2021 सेशन का Assignment, ठीक है, तो इसे आपको सबमिट करना है। अब उसी तरीके से Jodhpur Regional Centre ने जो Assignment Submission करने का गाइडलाइंस रिलीज किया है वहां पे बोला है कि आप हार्ड कॉपी स्टडी सेंटर पे सबमिट कर सकते हो और या फिर Online भी सबमिट कर सकते हो। तो इन्होंने Offline और Online दोनों का फैसिलिटी दिया है। उसी तरीके से Delhi-3 Regional Centre की तरफ से Assignment Submission करने का जो गाइडलाइंस रिलीज किया जाता है उसमें कुछ कुछ study centre Offline Assignment submit करने के लिए बोलते हैं, कुछ कुछ स्टडी सेंटर Online लेते हैं। Delhi-2 में भी सेम कंडीशन है। तो इसीलिए आपको अपने रीजनल सेंटर की तरफ से गाइडलाइंस रिलीज करने का वेट करना पड़ेगा। वो पहले गाइडलाइंस रिलीज कर देंगे, उसके बाद से सबमिट करना, जल्दबाजी करने की तो जरूरत है नहीं। अब मैं आप लोग को एक आउटलाइन देना चाहूंगा कि कौन-कौन से रीजनल सेंटर के स्टूडेंट को रीजनल सेंटर की तरफ से गाइडलाइंस रिलीज होने का वेट करना चाहिए, उसके बाद से Assignment सबमिट करना चाहिए। बाकी अदर रीजनल सेंटर Offline अपना Assignment सबमिट कर सकते हैं, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक इनिशियली Last Date है। तो कौन-कौन से रीजनल सेंटर की तरफ से गाइडलाइंस रिलीज किया जाता है हर एक, एक सेशन में? अलीगढ़ रीजनल सेंटर की तरफ से गाइडलाइंस रिलीज किया जाता है, वेट कर लेंगे अलीगढ़ रीजनल सेंटर के स्टूडेंट। बैंगलोर रीजनल सेंटर की तरफ से गाइडलाइंस रिलीज किया जाता है कंफर्मली, ठीक है, दोनों ही मोड में दिया जाता है आप लोग को सबमिशन करने का मौका, Online भी और Offline भी। उसके अलावा दिल्ली वन, दिल्ली टू, दिल्ली थ्री, ये तीनों की तरफ से ही गाइडलाइंस रिलीज किया जाता है, तो उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। देवघर रीजनल सेंटर में आप Offline ही Assignment सबमिट कर सकते हो, Online का बहुत रेयर केस में आई मीन जब अगर सिचुएशन बहुत खराब हो जाता है तब जाके गाइडलाइंस रिलीज किया जाता है, नहीं तो Offline ही Assignment सबमिट कर सकते हो। उसके अलावा जोधपुर रीजनल सेंटर ने ऑलरेडी Assignment Submission करने का गाइडलाइंस रिलीज कर दिया है और वो लोग गूगल फॉर्म से Assignment सबमिट ले रहे हैं और आपको या तो गूगल फॉर्म से सबमिट करना होगा या फिर आप Offline Assignment सबमिट कर सकते हो, लेकिन दोनों में से एक मोड में Assignment सबमिट करना होगा, ठीक है। तो जोधपुर के बारे में मैं लास्ट में बता दूंगा कि कैसे कैसे सबमिट करना है। उसके अलावा कोलकाता रीजनल सेंटर की तरफ से गाइडलाइंस रिलीज किया जाएगा, Online भी और Offline भी सबमिट कर सकते हो। Offline स्टडी सेंटर में जाकर सबमिट कर सकते हो या Online में गूगल फॉर्म की फैसिलिटी दी जाएगी। उसके अलावा नोएडा रीजनल सेंटर ने ऑलरेडी गाइडलाइंस रिलीज कर दिया है, सिर्फ वो Online ही Assignment सबमिट लेंगे, Offline Assignment नहीं लिया जाएगा। लखनऊ रीजनल सेंटर में आप लोग Offline ही Assignment सबमिट करोगे, Online Assignment Submission करने की गाइडलाइंस रिलीज की जाती है लेकिन लास्ट मोमेंट पे। पटना रीजनल सेंटर की तरफ से दोनों फैसिलिटी दिया जाएगा, Online भी और Offline भी। उसके अलावा रांची रीजनल सेंटर की तरफ से भी गाइडलाइंस रिलीज किया जाएगा, Online का भी और अगर आप चाहो तो Offline भी दे सकते हो, लेकिन Online के लिए भी वो गाइडलाइंस रिलीज करते हैं। इसके अलावा वाराणसी रीजनल सेंटर में Offline और Online दोनों की ही फैसिलिटी दी जाती है, लेकिन पहले आप लोग Offline ही Assignment सबमिट कर सकते हो। अगर सिचुएशन बहुत ज़्यादा खराब हो रहा तब जाके वहाँ पे Online Assignment Submission करने की फैसिलिटी दी जाती है, ठीक है। तो अभी के लिए फिलहाल मैंने जितने भी रीजनल सेंटर का नाम बताया वहाँ पे गाइडलाइंस रिलीज करने का वेट करना पड़ेगा। बाकी अदर रीजनल सेंटर के जितने भी स्टूडेंट हैं वो Offline ही स्टडी सेंटर पर या तो विजिट करके बाय हैंड Assignment सबमिट कर सकते हैं या फिर कुरियर के माध्यम से भी सबमिट कर सकते हैं। टोटल फिफ्टी रीजनल सेंटर हैं, सबका मैंने इसलिए नहीं बताया क्योंकि फिफ्टी रीजनल सेंटर के बारे में बताने जाऊंगा तो फिर एक घंटा का वीडियो हो जाएगा, फिर आप ही लोग बोलोगे कि इतना लंबा वीडियो बना लिए। खैर, तो अभी के लिए फिलहाल आप लोग को मैंने बता दिया कि कौन कौन से रीजनल सेंटर की तरफ से गाइडलाइंस रिलीज की जाएगी और बाकी अदर स्टूडेंट स्टडी सेंटर पे Offline ही Assignment सबमिट कर सकते हैं थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक, तो इनिशियली आप लोग सबमिट कर सकते हो। नाउ जो गाइडलाइंस रिलीज किया गया दो रीजनल सेंटर की तरफ से, उसके बारे में थोड़ा बता देते हैं कि किस तरीके से उनको सबमिट करना है। नोएडा रीजनल सेंटर के स्टूडेंट को Online ही Assignment सबमिट करना होगा और किसी मोड में अगर Assignment सबमिट करोगे तो आपका Assignment रिजेक्ट हो जाएगा, तो इस चीज को लेकर आप लोग ध्यान रखिएगा। और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज यह है कि पीडीएफ फाइल का जो नाम होगा वो होगा एनरोलमेंट नंबर अंडरस्कोर आपका सब्जेक्ट कोड, ठीक है। जो पीडीएफ फाइल का साइज होगा वो दस एमबी से ज्यादा नहीं हो सकता। आपको सभी Assignment एक ही साथ सबमिट करना है, ठीक है। Multiple attempt will not be accepted, ठीक है। यानी कि अगर आप पांच Assignment सबमिट करो तो पांचों Assignment एक ही साथ आपको सबमिट करना है, ठीक है। ये चीज आप लोग याद रख लेना। बाकी अदर जो सिंपल अदर जो गाइडलाइंस रिलीज होता है रीजनल सेंटर की तरफ से वही बात बोला गया, ठीक है। तो आपको Study centre wise different different Google form बनाया गया है, तो आपका जो भी स्टडी सेंटर का कोड है उसके ऊपर क्लिक करोगे, इस तरीके से गूगल फॉर्म ओपन हो जाएगा। अपना ईमेल एड्रेस डालोगे, name, enrolment number, program code, regional centre code, सभी डिटेल फिलअप करोगे। उसके बाद से यहाँ पे ऐड फाइल के ऊपर क्लिक करोगे और ऐड फाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद से जितना भी Assignment होगा एक एक करके आप लोग सबमिट करोगे। ऐसे आप लोग ने ऐड फाइल के ऊपर क्लिक किया, select file from your device के ऊपर क्लिक करोगे, एक इस तरीके से क्लिक किए, उसके बाद से अपलोड किए, ठीक है, ये अपलोड हो गया। उसके बाद से अपलोड होने के बाद से फिर दूसरा फाइल को सिलेक्ट करोगे और उसी तरीके से उसको भी अपलोड करोगे, ये एक हुआ। उसके बाद से फिर दूसरा यहाँ पे सिलेक्ट किए, उसके बाद से दूसरा यहाँ पे इसी तरीके से अपलोड किए, ठीक है। उसी तरीके से जितना भी Assignment होगा उसी तरीके से आपको अपलोड करना होगा और फिर सबमिट करना होगा। समझ में आया? अब हम लोग जोधपुर रीजनल सेंटर के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि जोधपुर रीजनल सेंटर ने भी Assignment Submission करने का गाइडलाइंस रिलीज कर दिया है और ये पहली बार हुआ है कि जोधपुर रीजनल सेंटर ने इतना जल्दी गाइडलाइंस रिलीज कर दिया है, ठीक है। तो इसी तरीके से बाकी अदर रीजनल सेंटर की तरफ से जैसे गाइडलाइंस रिलीज किया जाएगा तो मैं आप लोग को बता दूंगा कि किस तरीके से आप लोग को Assignment सबमिट करना है। तो जोधपुर रीजनल सेंटर के स्टूडेंट को Offline और Online दोनों की ही फैसिलिटी दी गई है। आप चाहो तो स्टडी सेंटर में विजिट करके सबमिट कर सकते हो या फिर Online भी गूगल फॉर्म से सबमिट कर सकते हो। गूगल फॉर्म से सबमिट करने के टाइम पर आप लोग को बस कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे आपको Assignment एक एक करके सबमिट करना होगा। नोएडा रीजनल सेंटर में था कि एक ही साथ सभी Assignment सबमिट करना होगा, लेकिन जोधपुर रीजनल सेंटर ने बोला है कि आपको एक एक करके Assignment सबमिट करना होगा, यानी कि पांच Assignment सबमिट करो तो पांचों Assignment को एक एक बार कर करके उसके बाद से सबमिट करना होगा। जो मैक्सिमम पीडीएफ फाइल का साइज है वो दस एमबी है, जो कि जिसको बढ़ा के रखना चाहिए, लेकिन उन्होंने दस एमबी ही रखा है। खैर, और जो यहाँ पे पीडीएफ फाइल का नाम है वो थोड़ा सा यूनिक रखा है, क्योंकि किसी भी रीजनल सेंटर ने अभी तक पीडीएफ फाइल का नाम में आपका अपना नेम लिखने के लिए नहीं बोला, लेकिन इन्होंने बोला है कि आपका नाम होगा, उसके बाद से अंडरस्कोर, उसके बाद से आपका एनरोलमेंट नंबर, फिर अंडरस्कोर, फिर आपका सब्जेक्ट कोड। साथ ही साथ ये भी बोल दिया गया है कि जो आप Assignment स्कैन कर रहे हो वो अगर आपने सही से स्कैन नहीं किया और वो ऐसा स्कैन किया कि हेजी हो गया या पढ़ने में प्रॉब्लम हो रहा है, चेकिंग करने में दुश्वारी हो रही है, तो फिर आपका Assignment रिजेक्ट कर दिया जाएगा बिना आपको बताए। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखना कि जो आप लोग Assignment बना के स्कैन कर रहे हो तो वो सही से स्कैन करो ताकि वो सही से रीड हो पाए। प्लस बहुत सारे स्टूडेंट जो पीडीएफ फाइल बनाते हैं वो ओपन ही नहीं हो, हो पाता है, तो अगर ऐसा भी हुआ तब भी फिर आपका Assignment रिजेक्ट कर दिया जाए, कर दिया जाएगा। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान में रखना। और जो Assignment का फॉर्मेट होगा वो सबसे पहले आपका जो फ्रंट पेज होगा वो होगा, उसके बाद से Assignment का क्वेश्चन पेपर होगा, उसके बाद से आपका Assignment होगा और बाकी जो गाइडलाइंस है उसको आप लोगों को फॉलो कर देना होगा, ठीक है। तो इस तरीके से सारा डिटेल फिलअप करके उसके बाद से अपना Assignment बना के अटैच करके उसके बाद से सबमिट कर सकते हो। और अभी Assignment को लेकर मैं डिफरेंट वीडियो बनाऊंगा तो उसमें आप लोग को पता चल जाएगा। वैसे गूगल फॉर्म से कैसे सबमिट करना है उसके ऊपर भी मैंने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, चाहे तो आप लोग वो वीडियो देख सकते हैं, ऊपर कार्ड में मैंने वीडियो का लिंक दे दिया है। तो ये सब था इस वीडियो में, मैं आप लोग को ये सभी इन्फॉर्मेशन बताने वाला था दिसंबर दो इक्कीस Session के Assignment के बारे में कि Assignment Submission करने का Last Date कब है, कैसे सबमिट करना है, कौन से रीजनल सेंटर किस मोड में Assignment सबमिट लेंगे और किस तरीके से गाइडलाइंस रिलीज किया जाता है, सबके बारे में हमने बात किया। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि उनको भी सभी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरह के डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मैं अवेलेबल हूँ, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पर भी आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। अगर आप एच Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि IGNOU के रिलेटेड हर एक एक ट्रस्टेड और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आप लोग को यहीं पे देखने को मिलेगी। So thank you so much for watching this video.
Have an awesome day. Thank you so much.